नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि moxiforce cv छह सौ पच्चीस tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, moxiforce cv छह सौ पच्चीस tablet को कैसे लेना चाहिए और moxiforce cv tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि moxiforce cv tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। moxiforce cv छह सौ पच्चीस एक ब्रांड नेम है। moxiforce cv छह सौ पच्चीस tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। moxiforce cv tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन अमोक्सिसिलिन पाँच सौ एम जी और पोटेशियम क्लैवुलैनेट एक सौ पच्चीस एम जी होता है। moxiforce cv tablet एक एंटीबायोटिक दवा है। moxiforce cv tablet का उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे फेफड़ों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, खांसी होने पर, पेट में इन्फेक्शन होने पर, दांतों या मसूड़ों में इन्फेक्शन होने पर, जोड़ों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर, पेशाब में इन्फेक्शन होने पर और कान, नाक, गले या त्वचा पर इन्फेक्शन होने पर डॉक्टर moxiforce cv tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा त्वचा पर कोई फोड़ा फुंसी होने पर, त्वचा पर कोई घाव होने पर या त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर भी डॉक्टर moxiforce cv tablet को लेने की सलाह दे सकता है। शरीर में इन्फेक्शन होने पर बुखार हो सकता है, इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्टर moxiforce cv tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशंस है जिनमें आपका डॉक्टर moxiforce cv tablet को लेने की सलाह दे सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में moxiforce cv tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में moxiforce cv tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बदहजमी होना, त्वचा पर रैशेस होना, त्वचा पर खुजली होना, पेट में दर्द होना और दस्त होना आदि side effects moxiforce C V tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि moxiforce cv tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। moxiforce cv tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर अठारह वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर moxiforce cv छह सौ पच्चीस tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। moxiforce cv tablet की डोज उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट को लेने की सलाह दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट को लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटीबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इन्फेक्शन वापस आ सकता है। इसलिए आपको मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। Moxiforce C V tablet viral infection होने पर जैसे जुकाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किडनी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि लिवर और किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को amoxicillin, potassium clavulanate, penicillin antibiotic या सेफ्लोस्पोरिन एंटीबायोटिक दवाओं से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। वैसे मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट प्रेग्नेंट महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है। इसलिए डॉक्टर जरूरत पड़ने पर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका मॉक्सीफोर्स सीवी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।